ताज़ा और बेहतरीन क्वालिटी की सब्जियों के साथ पौष्टिक तेल से बना खाना किफायती दामों में। एक्सपर्ट कुक के साथ 2003 से कौसा में अपनी सेवाएं दे रही है ग्रैंडमाज रसोई। पूरे mumbra कौसा में फ्री डिलीवरी। ग्रैंडमाज रसोई रखे स्वाद और सेहत दोनों का ख्याल। बाहर का अनहेल्दी और महंगा खाना बंद करें। ग्रैंडमाज रसोई का घर जैसा बना खाना ऑर्डर करने के लिए इस नंबर पर संपर्क करें। सीएए विरोधी प्रदर्शनकारियों की होर्डिंग चौराहे पर लगाने को लेकर योगी सरकार को लिया उत्तर प्रदेश हाईकोर्ट ने आड़े हाथ। मैं rafique kamdar, Hindustani Reporter में आपका स्वागत है। गत दिसंबर महीने में यानी दिसंबर 2019 में सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट के विरोध में उत्तर प्रदेश में जहां-जहां प्रदर्शन हुआ, खास करके लखनऊ में, लखनऊ में इस प्रदर्शन को करने वाले प्रदर्शनकारियों के अब तस्वीरों समेत पिछले कई दिनों से योगी सरकार द्वारा शहर के अलग-अलग चौराहों पर बोर्ड लगाए जा रहे हैं, बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगाए जा रहे हैं। इन होर्डिंग्स में इन प्रदर्शनकारियों के नाम, तस्वीर, उनकी पूरी डिटेल के साथ इन्हें कितना हर्जाना भरना है उस हर्जाने की रकम तक दर्ज की गई है। वहीं उत्तर प्रदेश की योगी सरकार द्वारा उठाए गए इस कदम पर उत्तर प्रदेश के ही अलाहाबाद हाई कोर्ट ने गंभीरता से इसका संज्ञान लेते हुए सुओ मोटो तौर पर इसकी पीआईएल दाखिल करके दी और वहीं रविवार 8 मार्च को इसकी सुनवाई भी की। सुओ मोटो तौर पर इस मामले में जो पीआईएल दाखिल कर ली गई है वो अलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस गोविंद माथुर और जस्टिस रमेश सिन्हा की बेंच के सामने है। रविवार सुबह 10 बजे इस पर पहली सुनवाई हुई। सुनवाई होने के दौरान इसे कोर्ट ने गलत बताते हुए अपनी नाराजगी जताई और यूपी पुलिस को भी आड़े हाथ लिया और यूपी के अन्य प्रशासनिक अधिकारियों को भी आड़े हाथ लिया। कोर्ट का कहना है कि यूपी पुलिस और सरकार क्या कानून से ऊपर है? व्यक्तिगत तौर पर पर्सनल लाइफ एंड लिबर्टीज का जो सुरक्षा का अधिकार संविधान ने दिया है, ये उससे पूरी तरह से जो है खंडित होता है, उससे पूरी तरह बाधित होता है, ऐसा उच्च न्यायालय की इलाहाबाद बेंच ने स्पष्ट किया। वहीं बेंच ने यह भी कहा, अब हम ये उम्मीद करते हैं कि उत्तर प्रदेश की सरकार जो है इस संबंध में जो है अपना विवेक इस्तेमाल करेगी और इन होर्डिंगों को हटा करके इसकी हमें सूचना देगी। वहीं रविवार 8 मार्च को ही इस पर 3 बजे फिर से दोबारा सुनवाई हुई और सुनवाई होने के बाद इस पर फैसला जो है अब सोमवार 2 बजे इस बेंच द्वारा सुनाया जाने वाला है।
जबकि उत्तर प्रदेश के प्रवक्ता ने सुनवाई के दौरान स्पष्ट किया कि यह सारा काम जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर किया गया है। आपको बता दें कि अलग-अलग प्रदर्शनकारियों की अलग-अलग होर्डिंग लखनऊ के हजरतगंज चौराहे पर और असेंबली के सामने के चौराहे पर खास करके लगाई गई है। किसी में 60 लाख जुर्माना है, किसी में 23 लाख जुर्माना है। इस तरीके का जुर्माना भरने का फरमान योगी सरकार और उसकी पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को जारी किया है, जिनमें खास करके प्रख्यात सामाजिक कार्यकर्ता सदफ जफर, सामाजिक प्रख्यात सामाजिक कार्यकर्ता सदफ जफर, प्रख्यात मानवाधिकार वकील मोहम्मद शुएब, एक्टिविस्ट और पूर्व आईपीएस अधिकारी एसआर दारापुरी समेत कई लोगों के नाम इसमें शामिल है, कई लोगों की तस्वीरें भी इसमें शामिल है, जिस पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय के इस बेंच ने कड़ी नाराजगी जताई और इसे लोगों की व्यक्तिगत जानकारी का हनन बताया। अब देखना यह है कि कोर्ट की इतनी कड़ी फटकार लगाने के बाद मनमानी करने के लिए विख्यात और कुख्यात हो चुकी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार अब क्या कदम उठाती है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के सरकार के प्रवक्ता ने रविवार 8 मार्च को दोपहर 3 बजे जब दोबारा सुनवाई हुई तो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से अटॉर्नी जनरल ने सबसे पहले तो ज्यूरिडिक्शन का मामला उठाया और कोर्ट को उन्होंने बताया कोर्ट को उन्होंने बताया कि ये सारी होर्डिंग्स लखनऊ में लगाई गई है और उच्च न्यायालय की जो प्रिंसिपल सीट है ये उसके न्यायाधिकार क्षेत्र में नहीं आता है, यानी ज्यूरिडिक्शन में नहीं आता है। साथ ही जिन जो लोगों ने कानून हाथ में लेकर को तोड़ा है उनकी रक्षा के लिए पीआईएल दाखिल करके लेना ही गलत है। अब ये एजी का जो अटॉर्नी जनरल का जो रुख है, जो मत प्रदर्शन उन्होंने कोर्ट के सामने किया है, जो बातें रखी है, उससे नहीं लगता है कि हाई कोर्ट की इतनी कड़ी फटकार के बाद भी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार जो है कानून को और कानून के प्रावधानों को कोई वरीयता देगी, कोई अहमियत देगी।